ऑल इंडिया कोटा के Seat Matrix के साथ साथ यूजी Counselling में AIIMS की Seat Matrix भी रिलीज हुई है। टोटल कितने AIIMS हैं इस बार और टोटल कितनी सीट अवेलेबल है डिफरेंट कैटेगरीज के लिए, क्या AIIMS में सीट बढ़ी है 2021 की जो Counselling जो कि 2022 में हो रही है कोर्ट के डिसीजन की वजह से, तो क्या फ़ायदा होगा जनरल के कैंडिडेट को, ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस Reservation की जो पॉलिसी है वो ऑल इंडिया कोटा में लगी है, AIIMS में पहले से ये Reservation पॉलिसी थी, तो इससे सीट बढ़ने से कितना फ़ायदा होगा, कट ऑफ कितना डाउन जाएगा, गाइज उसके बारे में कंप्लीट डिटेल 2021 की expected cut off plus AIIMS की Seat Matrix को लेकर एक्सेल के तौर पर हम आपको कंप्लीट कैटेगरी वाइज बताने वाले हैं कि AIIMS में टोटल कितनी सीट अवेलेबल है 2021 की Counselling में, जो कि जनवरी में हो रही है, राइट। शुरू करते हैं वीडियो को। उससे पहले हम आप लोगों से रिक्वेस्ट जरूर करेंगे कि अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं इस चैनल को, आप इसको सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि फ्यूचर के जो अपडेट्स हैं वो आपको नॉन स्टॉप मिलते रहेंगे। Hello and a grand welcome to all of you again on your favourite NEET informative channel Medica Wing. This is Amit and you are watching Medica Wings YouTube channel. Guys, AIIMS की Seat Matrix रिलीज हुई है M C C dot N I C dot in, इस पर आप लॉगिन करके जो Counselling का प्रोसेस है वो आप कर रहे हैं। कई लोगों ने फॉर्म भर दिया, कुछ लोग फॉर्म भरने का वेट कर रहे हैं। एक दो दिन के अंदर आप लोग फॉर्म भर देंगे। 24 तारीख को चॉइस लॉक होगा, 29 तारीख को रिजल्ट आ जाएगा। लेकिन उसके बारे में थोड़ा सा आइडिया हम आप लोगों को जरूर देंगे इस वीडियो में। अभी बात करते हैं टोटल Seat Matrix की। एमसीसी की वेबसाइट पर रिलीज हुआ है और यहाँ से जब डेटा को शॉर्टलिस्ट किया गया Medica Wing की ओर से, देन गाइस AIIMS की जो टोटल Seat Matrix है वह अभी आप बैकग्राउंड में देख रहे हैं। ये कंप्लीट AIIMS के इंस्टीट्यूट्स के नेम है, राइट। और यहाँ पर प्रोग्राम जो MBBS लिखा हुआ है, कोटा का नाम है, और उसके बाद open category, open PWD, different categories के नेम है जो कि टॉप कॉलम पर आप देख रहे हैं इस वक्त, राइट। ये डेटा जो एमसीसी की वेबसाइट पर लेटेस्ट पीडीएफ अपलोड किया गया है वहां से एक्सट्रैक्ट किया गया है और उसके बाद ये देखने की कोशिश की गई है कि 2020 प्लस 2021 में कितना डिफरेंस आया है AIIMS के जितने भी कॉलेजेस हैं उनकी Seat Matrix पे। बात अगर हम टोटल AIIMS की करें देन गाइस टोटल 19 AIIMS में इस बार एडमिशन हो रहा है, पिछली बार की तरह 2020 की तरह, लेकिन इस बार AIIMS में सीट ऐड हुई है और सीट ऐड होने की वजह से जहां पर 2020 में टोटल 1987 AIIMS की सीट पर एडमिशन हुआ था, जिसमें कि 7 जो फॉरेन नेशनल की सीट्स है AIIMS Delhi में है उसको इंक्लूड नहीं किया गया है इस अलॉटमेंट में, प्लस ये जो टोटल Seat Matrix है इसमें वो 7 सीट इंक्लूड नहीं की गई है, राइट। अगर हम कैटेगरी वाइज बात करें देन ओपन कैटेगरीज के लिए टोटल सीट इस बार 2021 की अगर हम बात करें, जिन ऊपर का जो कॉलम अभी आप देख रहे हैं ये टोटल Seat Matrix है 2021 की, 769 सीट ये अवेलेबल है ओपन कैटेगरी के लिए। ओपन पीडब्ल्यूडी के लिए 40 सीट्स, जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए 188, जनरल ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी के लिए 10 सीट, ओबीसी के लिए 509, ओबीसी पीडब्ल्यूडी के लिए 26, एससी के लिए 283, एससी पीडब्ल्यूडी 14 seats, ST 141, ST PWD 7। Total seats की अगर हम बात करें उन्नीस इस बार, लेकिन 2020 में जो कंप्लीट एडमिशन हुआ था, यानी इनरोलमेंट के बाद जब Counselling के लिए इनरोलमेंट हुआ था और उसके बाद जो अलॉटमेंट हुआ था डिफरेंट कॉलेजेस में AIIMS के डिफरेंट कैटेगरी वाइज, 2020 में ओपन कैटेगरी को सीट मिली थी 765, चार सीट यहाँ पर बढ़ी है, बहुत ज़्यादा फायदा नहीं होगा जनरल के कैंडिडेट्स को, नो डाउट। ओपन पीडब्ल्यूडी 40 सीट्स, कोई भी चेंजेस नहीं हुआ है। जनरल ईडब्ल्यूएस 188, पिछली बार 172 थी। जनरल की सीट्स में, ईडब्ल्यूएस की सीट में इस बार इजाफा हुआ है, राइट। जनरल ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी की सीट दो सीट कम हुई है अगर हम कंपेयर करेंगे 2020 से। AIIMS की जितनी भी सीट है, ओबीसी 509 सीट इस बार, पिछली बार 473 सीट थी। ओबीसी पीडब्ल्यूडी 26, पिछली बार 229 थी। एससी 283 इस बार 2020 में 267 था। एससी पीडब्ल्यूडी 14 सीट इस बार, पिछली बार 8 सीट थी। एसटी के लिए 141 सीट इस बार 129 थी पिछली बार। एसटी पीडब्ल्यूडी 7 सीट, पिछली बार 4 सीट थी। टोटल लास्ट ईयर 1899 यानी 1899, 1899 सीट पर एडमिशन हुआ था फर्स्ट राउंड में AIIMS की सीट पर, और इस बार फर्स्ट राउंड में जो टोटल Seat Matrix एमसीसी के हिसाब से अवेलेबल है वो है 1987, यानी 1987 सीट, यानी अप्रॉक्सीमेटली 100 सीट के आसपास का इजाफा हुआ है इस बार AIIMS में। कुछ AIIMS में सीट को बढ़ाया गया है जिसका फ़ायदा नो डाउट कि कैंडिडेट्स को होने वाला है। और AIIMS में जब 100 कैंडिडेट्स इधर शिफ्ट करेंगे, जाहिर सी बात है कि जो ऑल इंडिया कोटा का कट ऑफ है वो थोड़ा सा और डाउन होगा, लेकिन रैंक का ही अंतर आने वाला है, मार्क्स का अंतर बहुत कम रहेगा। इस वजह से बहुत ज़्यादा कट ऑफ फर्स्ट राउंड में नीचे नहीं आएगा। सेकेंड राउंड की जब Seat Matrix आएगी, फर्स्ट राउंड का रिजल्ट आ जाएगा, तो क्या कट ऑफ रहा वो भी हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। थोड़ा सा फ़ायदा यहाँ पर किसी जो सीट की अगर हम बात करें देन जनरल ईडब्ल्यूएस की सीट इस बार बढ़ी है, इनको फ़ायदा मिलेगा। ओबीसी की सीट इस बार बढ़ी है, बहुत ज़्यादा इसमें इजाफा नहीं हुआ है, लेकिन हाँ 30 सीट से ऊपर के आसपास का इंक्रीमेंट है, तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर ओबीसी कैंडिडेट को जो AIIMS की सीट है उसमें बेनिफिट होने वाला है। एससी के कैंडिडेट को भी बेनिफिट होगा और एसटी पीडब्ल्यूडी, एससी पीडब्ल्यूडी के कैंडिडेट को बेनिफिट होगा, राइट। एसटी के कैंडिडेट को भी बेनिफिट होगा। जनरल के कैंडिडेट्स में बहुत ज़्यादा सीट नहीं बढ़ी, जो भी सीट बढ़ी उनको डिफरेंट कैटेगरी वाइज इस बार बाइफर्केट कर दिया गया है, यानी बाकी के कैटेगरीज को AIIMS में बेनिफिट होगा, राइट। यानी जो बॉर्डर एरियाज पे कैंडिडेट थे, जो AIIMS जिनको नहीं मिलता था, राइट, ऐसे कैंडिडेट्स को जनरल में बेनिफिट नहीं होने वाला है, लेकिन हाँ बाकी के जो कैटेगरीज के स्टूडेंट्स हैं उसमें नो डाउट कि थोड़ा बहुत बेनिफिट होगा। रैंक का अंतर होगा, मार्क्स का अंतर बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आने वाला है। ऑल इंडिया कोटा का क्या कट ऑफ एक्सपेक्टेड, थोड़ा बहुत हमने आप लोगों के साथ पिछली बार जो Seat Matrix की वीडियो अभी रिलीज की गई थी उसमें डिस्कस किया गया है, लेकिन ऑल इंडिया कोटा का जब रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद क्या रहा कट ऑफ, सेकेंड राउंड में कितना डाउन जाएगा।
वो हम आप लोगों से डिस्कस करेंगे ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी 2022 को, जब फर्स्ट राउंड का रिजल्ट आ जाएगा एमसीसी का। Medica Wing के साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए फ्यूचर के इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग अपडेट्स पाने के लिए, ताकि आप अपडेटेड रहें 2021 प्लस 2022 की जो नीट का प्रोसेस है और Counselling है उसको लेकर आपको एक आइडिया लगता रहे। कंटेंट पसंद आता है तो दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए हमारे चैनल को। Medica Wing के साथ बने रहिए। Thank you for watching Medica Wing, thanks a lot.